हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में डिस्कस करूंगा मैं कि ib acio का एग्जाम आपको अटेम्प्ट कैसे करना है, ठीक है, क्योंकि इसमें इंग्लिश, जीएस, रीजनिंग, क्वांट और current affairs आने वाली है। तो आपको किस तरीके से अटेम्प्ट करना है कि आपका पेपर छूटे भी ना और आपका मार्क्स भी गेन हो और आपको ऐसी गलती ना करो जो कि हर बार आप करते आते हो, ठीक है, जिसकी वजह से मार्क्स कटते हैं स्टूडेंट्स के, वो सब मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा, ठीक है ना। इस वीडियो को देखने के बाद आपकी कुछ गलतियाँ आपको समझ आ जाएंगी कि जो आपको एग्जाम में कल 17 को और 18 को नहीं रिपीट करनी, ठीक है ना। क्योंकि कई बार ऐसा होता है ना कि कुछ गलतियां ऐसी होती है जो हर बार स्टूडेंट्स रिपीट करते हैं और उनकी वजह से उसके मार्क्स कट जाते हैं या आपका सिलेक्शन रुक जाता है। तो आप इस वीडियो में बने रहना, ठीक है। ये वीडियो देखने के बाद ना आपको कुछ ना कुछ आइडिया जरूर लगेगा कि आप <clears throat> क्या गलती करते हो और आपको क्या गलती नहीं करनी, ठीक है। सबसे पहले देखो, सबको ना टाइम अच्छी तरीके से देना सभी पोर्शंस को। ये मत सोचना कि 10 मिनट में आप current affairs से जीएस कर दोगे। सबसे पहले आप ना जो भी आपको परफेक्ट सब्जेक्ट है, जो आपने अच्छी तरीके से सब्जेक्ट प्रैक्टिस किया हो या जो आपको लगता है आपका कॉन्फिडेंस है कि भाई मैं इसमें अच्छे से कर सकता हूँ और कम समय में कर सकता हूँ इस सब्जेक्ट को, ठीक है ना। और मुझे ये लगता है कि वो सब्जेक्ट आपका इंग्लिश, मैथ या रीजनिंग में से एक हो सकता है, ठीक है। और मैं आपको सजेशन दूंगा कि जीएस और current affairs आप लास्ट में करना। क्यों करना? क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जीएस और current affairs में कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं आता है जो आप पे नहीं होता, तो उससे क्या होता है ना, एक तो कॉन्फिडेंस लेवल डाउन हो जाता है एग्जाम में, ठीक है, और बाकी और क्वेश्चन पे भी इफेक्ट पड़ता है उस चीज़ का, ठीक है। तो इस वजह से मैं आपसे यही कहूँगा कि आप ना जीएस और current affairs को लास्ट में करना, ठीक है। अगर किसी को लगता है कि उसकी current affairs और जीएस ज़्यादा ही अच्छी है तो वो कर सकता है, देखो, लेकिन <clears throat> मुझे नहीं लगता देखो current affairs में किसी को भी इतना कॉन्फिडेंस होगा। तो सबसे पहले आप कोशिश करना है तो इंग्लिश या रीजनिंग में से पहले कोई एक चीज़ कर लेना, और इंग्लिश या रीजनिंग में से 10 से 11 मिनट देना आप दोनों को जो है, ठीक है ना। 10 मिनट इंग्लिश को और 12 मिनट मैं मान के चलता हूँ रीजनिंग को, ठीक है ना। जिसे, जिसने अच्छे से मॉक्स प्रैक्टिस किए होंगे उसके लिए नॉर्मल इससे भी कम समय वो कर सकता है इन दोनों सब, क्योंकि बहुत ईजी आती है। आप अगर क्वेश्चन पेपर उठा के देखोगे ना पुराने, तो बहुत ईजी रीजनिंग और इंग्लिश बहुत ईजी थी। मैं मानता हूँ देखो क्वांट कैलकुलेटिव होती है, ठीक है, मैथ जो है, तो उसमें मैंने 18 मिनट्स का टाइम दिया है कि मतलब 18 मिनट्स में मैं इसे कर सकता हूँ, क्योंकि 20 क्वेश्चन आपको 18 मिनट में आराम से आप कर सकते हो, ठीक है। तो देखो एक चीज़ ये हो गई। उसके बाद जो है आपको जो है ये आगे आते हैं, ठीक है, या बाकी ये 40 मिनट्स आपके ये फिफ्टी क्या कहते हैं 60 मार्क्स वाले पोर्शन में कंज्यूम हो जाएंगे। इसमें से लगभग आपको 50 प्लस टारगेट करके चलना है, ठीक है। अब आते हैं देखो आगे, ठीक है, उसमें क्या है ना आपका आएगा जनरल स्टडीज़ और current affairs, ठीक है। अब जितना आपकी preparation हो गई हो बस आपको वही रिवीजन करना है। और मैं तो ये कहूँगा देखो अब लास्ट अगर किसी का एग्जाम कल है ना तो वो बिल्कुल रिलैक्स माइंड से जाना एग्जाम देके, ठीक है ना। कोई नई चीज़ पढ़ना मत, क्योंकि अगर नई चीज़ पढ़ोगे तो देखो वो चीज़ आपको कल एग्जाम में याद नहीं रहेगी, ठीक है ना। कोई नई चीज़ मत पढ़ना, जो पढ़ा हो उसको रिवाइज करना, ठीक है ना। देखो जनरल स्टडीज़ और current affairs बहुत इंपॉर्टेंट है, गेम चेंजर है, ठीक है। <clears throat> ये सब ये सब्जेक्ट तो आपको मेरिट में ले आएंगे, लेकिन जो आपका सिलेक्शन कराने वाले सब्जेक्ट है ना ये दोनों हैं। तो इसमें ये 40 मार्क्स के हैं दोनों, कम से कम आपको इसमें ट्वेंटी मिनट्स इनके लिए बचा के रखनी है और फोर्टी मिनट्स में आपको ये तीनों सब्जेक्ट करने हैं। तो ट्वेंटी मिनट्स आप बचा के रखोगे तभी आप इनको, इनके क्वेश्चंस को पढ़ के आंसर दे पाओगे। कई बार ऐसा होता है कि पूछ लेते हैं which of these is not, इस तरीके से क्वेश्चन आ जाते हैं। और current affairs आपको पता है टू लाइनर आएगी तो आपको पढ़ना तो पड़ेगा ही उसके लिए, ठीक है ना। क्वेश्चन को जो है देखो इतना मुश्किल नहीं आता टू लाइनर, वो ना एक ही क्वेश्चन के दो लाइन से करके बनाए थे ताकि थोड़ा सा मतलब वो एक कॉन्सेप्ट मतलब एक तरीके से हार्ड, थोड़ा लेवल हार्ड करना चाहते हैं current, current affairs का। टू लाइनर्स देख कर ना कई बार स्टूडेंट घबरा जाते हैं, लेकिन आपको घबराना नहीं है, आपको अपनी प्रिपरेशन पे भरोसा रखना है, ठीक है। प्रिपरेशन में भरोसा रखोगे तभी आप क्या कहते हैं पॉजिटिव माइंडसेट के साथ ना एग्जाम को दे पाओगे, ठीक है। क्योंकि आईबी का एग्जाम ना थोड़ा सा देखो, एक तो ये intelligence bureau का एग्जाम है, ठीक है ना, ये डे वन से मतलब टीयर वन से आपके इंटेलिजेंस को चेक करना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। और टीयर टू के लिए आपके लिए बहुत टाइम मिलेगा। आपका पहले टीयर वन होगा, उसके लगभग पंद्रह या बीस दिन बाद आपका रिजल्ट आएगा और दो से तीन दिन बाद आपके आंसर की आएगी। उसके बाद आपका लगभग एक महीने बाद आपका टीयर टू होगा, उसके बाद आपकी इंटरव्यू की डेट्स आएंगी। तो आपका ये डाउट भी क्लियर हो गया कि एक साथ होंगे या अलग अलग होंगे, तो अलग अलग होंगे टीयर वन और टीयर टू, ठीक है। और देखो आप ना ट्वेंटी मिनट्स इनके लिए बचा के रखना और एग्जाम के क्वेश्चन को पढ़ के आंसर देना। कई बार ऐसा होता है ना स्टूडेंट जो है इनके लिए टाइम नहीं बचा पाता, सारा टाइम वो इसमें कंज्यूम कर देता है, तो ऐसा होता है कि वो फिर क्वेश्चन को सही से पढ़ता नहीं है और सीधा सीधा आंसर देना स्टार्ट कर देता है और तुक्के मारने लग जाता है। देखो आपको ऐसा नहीं करना, ठीक है ना। उसका ऐसे, ऐसे बंदों का सिलेक्शन नहीं होता, सिलेक्शन उन बंदों का होता है जो पढ़ के एग्जाम को देते हैं, क्वेश्चंस पढ़ के। क्योंकि बार ऐसा होता है ना कि आपको क्वेश्चन पढ़ा हुआ होता है, ठीक है ना, आप गलतियाँ कर देते हो, तो आपको क्वेश्चन सही से पढ़ना है, ये जरूर ध्यान रखना है, ठीक है। अब आता हूँ देखो मैं उस चीज़ पे कि मतलब वो एग्जाम के पेपर को स्मार्टली डिज़ाइन करेंगे, तो आपको ना ऐसे नहीं करना कि अगर आपको पहला क्वेश्चन नहीं आ रहा तो यार आप हड़बड़ा जाओ, दूसरा नहीं आ रहा। ऐसा होता नहीं कि वो स्टार्टिंग में दो या तीन क्वेश्चन ऐसे डालते हैं तो थोड़ा सा मुश्किल होते हैं, ठीक है ना। तो वो क्या कहते हैं आप नेक्स्ट करते चले जाना, पहले आप एक बार पूरे क्वेश्चन को अटैम्प्ट कर लेना, सौ के सौ क्वेश्चन अटैम्प्ट करना, ठीक है ना। पहले जो है आराम से अच्छी तरीके से जो आ रहा हो उस पर टिक करके आगे बढ़ते चले जाना, जो नहीं आ रहा उसे छोड़ते चले जाना, ठीक है ना, इस तरीके से करना। <clears throat> बाकी आप चाहो तो <clears throat> अपनी भी स्ट्रेटेजी का यूज़ कर सकते हो, मेरी तो ये स्ट्रेटेजी रही है, ठीक है। आपको ना रिवीजन करना है सिर्फ, अब, अब कुछ नई चीज़ नहीं पढ़ना है, ठीक है ना। आपको टीयर टू के लिए बहुत टाइम मिलेगा, टाइपिंग वगैरह वाला जो है उस चीज़ का मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, इसके बाद बनाऊंगा, ठीक है। इंटरव्यू का पूरा एक्सपीरियंस अपना शेयर करूंगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ना क्या कहते हैं, आपको क्या कहते हैं आगे भी वीडियोस मेरी मिलती रहे। और देखो कट ऑफ के बारे में बताऊँ, ये तो कॉमन कैडर की हो गई। कट ऑफ के बारे में बताऊँ तो आपको देखो सेवेंटी फाइव प्लस देखो सोच के चलना पड़ेगा। देखो वो तो देखो एग्जाम की डिफिकल्टी लेवल पर डिपेंड करता है, मैं मानता हूँ उस बात को, लेकिन फिर भी ना आपको एक बार को ना सेवेंटी फाइव प्लस तो सोच के ही चलना पड़ेगा अगर जनरल कैटेगरी से हो। बाकी कैटेगरी वालों का दो दो तीन तीन नंबर कम आप अपना देख सकते हो, ठीक है। बाकी मैं सब चीज़ और बता चुका हूँ, ठीक है। इंटरव्यू देखो थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, उसकी वीडियो बनाऊंगा तो आपको मिल जाएगी, आपका इंटरव्यू भी क्लियर हो जाएगा। पहले आप टीयर वन क्लियर करने की सोचो, ठीक है ना। और thank you so much, best of luck. ये मेरी लास्ट वीडियो, अब मैं एग्जाम्स के बाद ही बनाऊंगा वीडियो जो भी है, ठीक है ना। तो आप अच्छी तरीके से तैयारी करना। बाकी आपका भाई आपके साथ ही है। अपॉर्चुनिटी बहुत है अभी D S S B U I I C L N I C L, तो आप बिल्कुल टेंशन फ्री होकर एग्जाम देना, कोई ऐसा बढ़ा बढ़ाना मत बिल्कुल भी, ठीक है ना। अभी बहुत अपॉर्चुनिटीज़ आ गए। आपका भाई फ्री में बुक भी प्रोवाइड कराएगा, कंटेंट सब चीज़ प्रोवाइड कराएगा। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, Telegram channel पर मेरे कंटेंट मिल जाएगा, ठीक है ना। Telegram channel Tricky Banker आप सर्च करना, आपको मिल जाएगा definitely. Thank you so much.